Theories of intelligence. Intelligence is a trait of a human being that uh, make him successful in the world. और इंटेलिजेंस जो है ये हम अपनी ट्रेट्स में हेरिडिटी में लेके आते हैं, लेकिन इन्वायरमेंट इसको पॉलिश करता है। तो इसके बारे में थ्योरीज जो हैं, कोई इसको इन्वायरमेंटल फैक्टर कहता है, कोई इसको हेरिडिटी फैक्टर कहता है, कोई इसको combination of heredity and environment कहता है। तो इसकी वजह से इसकी जो मुख्तलिफ थ्योरीज हैं उन्होंने इंटेलिजेंस को किस तरह से एक्सप्लेन किया है, किस तरह से डिस्क्राइब किया है, वो हम अभी देखते हैं। जैसे गार्डनर है, इसने सजेस्ट किया कि an individual may exhibit several types of intelligences. He categorize these intelligences into eight identical or identifiable forms and argues that there could be possibly more than these forms. He actually, you know, divided intelligence into eight areas, and he argued that these areas always, you know, uh, uh, we cannot uh, confine intelligence as one entity, but it is a group. It is group of uh, abilities or capacities, and uh, in these uh, eight areas, a person will respond to the environment and then he or she will be considered intelligent. अब वो एरियाज़ क्या हैं, उसने लिस्ट बताई कि इंटेलिजेंस जो है ये एक तो लॉजिकल, मैथमेटिकल, यानी एक इंसान जो लॉजिकल है, हर एक चीज़ की जो रीज़न जानने की कोशिश करता है, हर एक चीज़ की वो लॉजिक बयान करता है। तो लॉजिक जो है, क्योंकि वो ब्लाइंडली किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि अपनी बात को साबित करने के लिए किसी लॉजिक का सहारा लेता है और अपनी बात को प्रूव करने के लिए कोई एविडेंस आपको प्रोवाइड करता है। तो ये स्किल वो कहता है जी सबसे पहले एक इंटेलिजेंट आदमी की जो है वो साइन होता है या सिंबल होता है कि he is logical. Mathematical का मतलब ये है कि वो साइंटिफिकली अपनी बात को प्रूव करने की कोशिश करता है। जैसे two plus two is equal four है, पाँच नहीं हो सकता। तो इसी तरह से वो इतनी स्ट्रॉन्ग एविडेंस बताएगा अपनी बात को साबित करने के लिए कि इंसान उसकी उस लॉजिक और रीज़न जो है उसको सुनकर हैरान होंगे और एक्सेप्ट करेंगे और कहेंगे कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। वो ऐसे सुनी सुनाई बातों को आप तक जो है वो नहीं पहुंचाता, बल्कि उसकी पूरी रिसर्च करता है, उसके बाद फिर पूरी लॉजिक के साथ आपको एक्सप्लेन करता है। उसके बाद दूसरा एरिया जो है उसने कहा लिंग्विस्टिक है कि लैंग्वेज सीखने के लिए भी इंटेलिजेंस की ज़रूरत है। मल्टी लिंग्विस्टिक जो वो लोग होते हैं वो एक लैंग्वेज सीखते हैं, चूँकि वो इंटेलिजेंट काफ़ी हैं तो इसलिए बड़ी तेज़ी के साथ कोई भी लैंग्वेज जो है वो सीखते हैं और लिंग्विस्टिकली अपने आप को जो है एक्सप्रेस करते हैं लोगों के सामने। तो वैसे तो कुछ थेरिस्ट हैं वो ये कहते हैं जी लैंग्वेज सीखने के लिए किसी इंटेलिजेंस की ज़रूरत नहीं है। अंग्रेज़ का बच्चा जैसे पैदा होते ही जो उसकी ज़ुबान इंग्लिश है वो सीख जाता है। इसी तरह से आ, किसी भी प्रोविंस के जो लोग हैं उनकी जो मदर टंग होती है वो बग़ैर ज़हानत के भी उस ज़ुबान में एक आपको एक्सप्रेस कर सकते हैं। लेकिन इसने एक एरिया जो लिंग्विस्टिक का बताया वो ये है कि लिंग्विस्टिक में भी एक्सेप्शन जो है वो उन लोगों की आती है जो इंटेलिजेंस ज़्यादा होते हैं।
फिर स्पेशल की बात वो कर रहा है, अब उसके बाद फिर म्यूज़िकल की बात है, बॉडीली किनेस्थेटिक एबिलिटीज़ हैं। स्पेशल वो ये अब यहाँ वो ये कहना चाह रहा है कि कुछ फ़िज़िकल एक्सरसाइजेज़ जैसे आपने जिमनास्ट देखे होंगे, फिर आपने देखा होगा स्पोर्ट्समैन आपने देखे हैं, फिर इसी तरह से फ़िज़िकल एक्सरसाइज करने वाले लोग जिन्होंने बड़े नाम कमाए हैं स्पोर्ट्स के अंदर, तो वो कहता है कि ये जो एबिलिटीज़ हैं यहाँ पे ये भी इंटेलिजेंट आदमी जो है वो एग्जिबिट करता है। इसके लिए बॉडी का स्ट्रॉन्ग होना या बॉडी जो है उसकी एक्सप्रेशन के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो अपनी हेरिडिटी फैक्टर्स जो है उसी को फॉलो करे, बल्कि अपनी इंटेलिजेंस को यूज़ करके वो नए नए मेथड सीखता है जिसके साथ वो वर्ल्ड चैम्पियन और नेशनल चैम्पियन और इस तरह के बहुत सारे टाइटल्स अपने नाम करता है। इसको भी उसने इंटेलिजेंस के साथ जो है वो जो है अटैच किया है। उसके बाद म्यूज़िकल का अभी आपने देखा होगा अच्छे म्यूज़िशंस जो हैं, हम कहते हैं गॉड गिफ्टेड उनकी जो है वो एबिलिटीज़ होती हैं। एक अच्छा म्यूज़िशन, एक अच्छा सिंगर, एक अच्छा डांसर जो है ये बाय बर्थ ही अपनी एबिलिटीज़ लेके आते हैं। लेकिन गार्डनर ये कह रहा है कि इंटेलिजेंट आदमी जो है वो अपने आप को किसी भी फील्ड में मनवा सकता है। उसमें जो है वो म्यूज़िक में भी अगर कोई एक्सपर्ट है, किसी भी फील्ड में पियानिस्ट है या आ, किसी भी आ, कोई आर्गन प्लेयर है, तो वो ये सारी चीज़ें जो हैं उसकी आ, ये इंटेलिजेंस के साथ मशरूत हैं और इंटेलिजेंट लोग जो हैं वही अपने इन फील्ड्स में जो है वो कमाल दिखा सकते हैं। फिर उसके बाद इंटरपर्सनल उसने कहा कि जो लोग सोशलाइजेशन करते हैं वो भी इंटेलिजेंट होते हैं। हर कोई बंदा जो है अच्छी सोशलाइजेशन नहीं कर सकता। वैसे अगर आप, आप ख़ुद से सोचें तो सोशल स्किल्स जो हैं वो होती तो सब में कम या ज़्यादा हैं, लेकिन एक ऐसा शख्स जो बड़ा पॉपुलर होता है, जिसको लोग दोस्त बनाना पसंद करते हैं और जिसके साथ लोग अपने रिलेशंस बनाना चाहते हैं, तो वो स्मार्टली रिलेशंस बनाता है या पॉजिटिवली रिलेशन बनाता है, या उसकी नेचर बड़ी अच्छी है जिसकी वजह से लोग उससे मिलना पसंद करते हैं, या वो सिंप सिंपथेटिक बहुत ज़्यादा होता है इसलिए लोग जो हैं वो उसके साथ अपनी बातें शेयर करते हैं, उसके साथ मिलना पसंद करते हैं। तो ये सारी क्वालिटीज़ वो कहता है कि एक इंटेलिजेंट आदमी के पास हैं कि he can smartly you know intervene in the minds of the people and then he uh, always wins their confidence and then people you know rely upon him and uh, trust him. That's why they want to just you know make him uh, their friend. तो उसके बाद इंट्रा इंटरपर्सनल है, इंट्रा पर्सन पर्सनल है कि वो अपनी आपके साथ जो सिंसियर बंदे होते हैं वो अपनी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग के लिए भी बड़ा इंटेलिजेंटली काम करते हैं कि मैं जिस फील्ड में हूँ वहाँ मुझे किस किस्म के लोग जो हैं वो किस किस्म की मुझे अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना चाहिए जिसकी वजह से मैं मार्केट में बहुत सक्सेसफुल हूँ। तो वो कहता है जी अपनी ज़ात को ग्रूम करने के लिए भी इंटेलिजेंस की ज़रूरत है। फिर उसके बाद नेचुरलिस्टिक, वो कहता है जी नेचुरलिस्टिक एबिलिटीज़ तो हम लेके आते हैं, लेकिन नेचुरलिस्टिक एबिलिटीज़ को इम्प्रूव करने के लिए प्रॉपर एनवायरनमेंट की फ्राहमी जो है वो हमारी इन सारे आठ एरियाज़ जो हैं इसमें इनको जो है वो बड़ा इम्प्रूव भी करती है, इन्हांस भी करती है और किसी भी इंसान को कॉम्प्रिहेंसिव पर्सनैलिटी में तब्दील भी करती है।